नमस्कार, जय जगन्नाथ। फिर से स्वागत करता हूँ मेरा चैनल को। आज हम सीखेंगे मोर पंख का cutting kese lagaye। तो इस पौधे से हम cutting लेंगे। ये पौधा को भी मैंने cutting से ग्रो किया था। इस तरह की पाँच सात पौधा मैंने cutting से ग्रो किया था। दो तीन मैंने यार दोस्तों को दे दिया और मेरे पास दो बच्चा है, उससे हम cutting लेंगे। तो देखते हैं आज मदर प्लांट से cutting लेके उसको कैसे ग्रो करेंगे। वो इस तरह से सेमी हार्डवुड cutting हम ले लेंगे, जो जो ज़्यादा ब्राउन ना हो और ग्रीन भी ना हो, इस तरह की cutting लेंगे। ये सेमी हार्डवुड cutting है, ज़्यादा बड़ा cutting ना ले, इससे बड़े cutting नहीं लगता है, छोटे छोटे cutting. और ये दूसरी पौधे से भी काट लेते हैं। इसको भी मैंने cutting से ही ग्रो किया था। मेरे पास सिर्फ ये अभी यही दो ही पौधा बचा है, इसलिए मैं cutting से ग्रो कर रहा हूँ और आप लोगों को भी दिखा रहा हूँ। cutting लेने के बाद इसको ब्लेड से, ब्लेड को सैनिटाइज कीजिएगा। मैं अभी सैनिटाइज किया था तो नहीं कर रहा हूँ। हमेशा शार्प कट कीजिए 45 डिग्री एंगल से। कोई भी cutting लीजिए तो उसको 45 डिग्री एंगल से cutting करना बहुत ज़रूरी है। इस तरह की शार्प कट होना चाहिए। तो आप सारे cutting को 45 डिग्री एंगल से काट लेते हैं। तो ये cutting हमारा 45 डिग्री एंगल से सारे cutting हो गया है। अब समय है इसको रूटिंग हार्मोन और जो फंगिसाइड पाउडर है, फंगिसाइड पाउडर और रूटिंग हार्मोन के ज़रिए इसको शोधन करेंगे। इसकी जड़ों में जल्दी जड़ें आने के लिए तो हम रूटिंग हार्मोन की यूज करते हैं। तो रूटिंग हार्मोन और फंगिसाइड पाउडर का मिक्सचर ये मैंने बना रखा हूँ। इसको अच्छे से ऐसे मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद सारे इसका जो टिप है इसको ऐसे अच्छे से लगा लेते हैं। इस तरह की अच्छे से लगा लें, जिससे कोई भी cutting छूट ना जाए और हमारा cutting कोई फेल ना हो। हम कोशिश ये करेंगे कि हमारा सारे को सारा cutting लग जाए और हमारे पास बहुत सारा morpankhi पेड़ प्रस्तुत हो जाए। अब सारे <clears throat> cutting से हमारा जो रूटिंग हार्मोन और फंगिसाइड पाउडर लग चुका है। अभी समय है cutting को हम लगाएंगे। cutting हम रेत में लगाएंगे। रेत में लगाने के लिए हम रेत को अच्छे से सुखा लिए हैं और उसमें से पानी स्प्रे करेंगे। पानी स्प्रे करने से रेत आराम से अपने बैठ जाएगा।
तो उसमें हम cutting लगाना आसान हो जाएगा। तो एक इस तरह की डंडी लेंगे, डंडी से एक होल करेंगे, एक एक cutting लगाते जाएंगे। इस तरह सारे cutting को लगा दें। लगाने के बाद थोड़ा-थोड़ा हल्के हाथों से इसको दबा दें ताकि मिट्टी में आराम से बैठ जाए। और उसके बाद फिर से इसको वाटरिंग कर दें। इसको पहले बार अच्छे से पानी दे देंगे। याद रखें पानी बर्तनों में डालें ना, इस तरह स्प्रिंकल करें या स्प्रे करें, क्योंकि ये हम रेत में लगा रहे हैं। अगर पानी डालेंगे तो वो जड़ से उखड़ने का संभावना है, तो इसलिए हम इसको इस तरह स्प्रे करेंगे। अगर आपके पास ऐसे स्प्रेयर ना है तो हाथों से आप छिड़क के आराम से दें, लेकिन डालें ना इसमें पानी। पानी स्प्रे करने के बाद इसको किसी भी छायादार पौधे के नीचे या सेमी शेडेड एरिया में रख दें, जैसे किसी भी तरह ये पौधा हिले ना। और इसको समय समय पे पानी दे, जैसे कि रेत हमारा सूख जाए हल्का तो हम उसमें थोड़ा सा वाटरिंग कर दें, वरना पानी ज़्यादा ना दें। इस तरह स्प्रे मशीन में स्प्रे कर दे या तो हाथों हाथों में आराम से छिड़क के दे। और ये वीडियो कैसे लगा, आप भी इस तरह की cutting लगा के देखें। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय जगन्नाथ।